हेलो दोस्तो आज इस गाने का मैं आपको हिंदी में मतलब बताऊंगा उसका नाम है यूटर्न जिसे गाया है आरनेत ने और शिप्रागोईल ने और इसका म्यूजिक दिया है लाडी गिल ने दोस्तो प्यार में जब किसी को दोखा मिलता है तो कैसे उसका हमसफर यूटर्न ले ले लेता है मतलब बिल्कुल पदल जाता है वही इस गाने में बताया गया है तो आईए देखते हैं इस गाने का हिंदी में मतलब क्या है मतलब मेरे इश्क जब बाजा बज गया था तभी मेरे दोस्तों ने मोटा मोटा अंदाजा लगा लिया था कि पत्थरों के घरों में दिल भी पत्थर के हो गए है एतबार अब कच्छे मुकामों पर ही रह गया है मतलब कभी टनों में मतलब बे इंतिहा प्यार होता था कभी और अब मरजानी का मतलब लड़की का जो दिरे दिरे प्यार है सिर्फ ग्रामों में रह गया अभी लड़की अपनी सफाई में क्या बोल रही है कि हाई तेरे नालो वक्त सची एस गलो होई वेसी तेरे नाल मेरा ता फ्यूचर ना कोई वे ये लाइन दो बार है इसका मतलब है तुझ से अलग सच में इसलिए हुई थी कि क्योंकि तेरे साथ मेरा कोई फ्यूचर नहीं था वलब अभीशे नहीं था नेक्स लाइन में लड़का बोल रहा है कि दिल तो बगैर की ते जोना हुंदा मिलदा कर देना बार्बी क्यों सी इस दिल दा मतलब दिल खेप बगैर अगर जीने को कहीं मिलता तो मैं इस दिल का बार भी क्यों मतलब जो भुना हुआ मास होता है वैसा बना देता अपने दिल को मतलब बड़े गर की लड़की थी भाई बदलती भी क्यों ना यामा बाइक वाला यार कहां से रेंजरोवर कार की ब्रावरी कर लेता इंडिया की करंसी की तरह सस्ता था लड़का भाई हीर तो कोई दुबई के दिरामों में ले गया खरीद कर मतलब अगर मैं बड़े घर वाली जिद नहीं करती तो मेरे ससुराल धरमपूर गाउं में होते ना स्टार बन गया क्योंकि तेरी नियत अच्छी थी एक बात बता कैसे लिख लेता है तुगा ने नेक्स लाइन में लड़का कह रहा है कि तोख्याने करता दिमाग बिलो तेज नाडे पहला जया करंट ना बदामा विच रह गया मतलब दोखों नहीं दिमाग तेज कर दिया है क्योंकि पहले जैसा करंट अब बदामों में भी नहीं रह गया है लास्ट में ये रिपीट लाइन है कदे टना विच हुंदा सी प्यार तुट पैणी दा ते होडी होडी मित्रो ग्रामा विच रह गया ये लाइन दो बार है मतलब कभी टनों में मतलब बे इंतिहा प्यार ह होता था मर जानी का मतलब लड़की का अब दीरे दीरे दोस्तों सिर्फ ग्रामों में ही प्यार रह गया मतलब नामातर ही प्यार रह गया अब इस प्यार आप